राजस्थान की महान भूमी को राज राना का नमश्कार और हमारे पूरे औलवोर्ड संस्ता की तरफ से आप सभी को नमश्कार जो भी आज हमारे चैनल पर पहली बार आया है वो इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दवाना तो बिलकुर न भूलें ताकि हमारे सारी नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुँच पाएं तो आज हमारा एक नया सेग्मेंट सुरू हो रहा है वो है टॉब टू फिप्टी एमसी की ओफ जियोग्राफी यह आपके आर एएस जो एक्जाम 27-28 अक्टूबर को होने वाला है उसके लिए बहुत जादा मेक्पूर होगा और इस मेंसे आपको बहुत सारे प्रशन मिलें करने हे आपको पता ही है जियोगराफी में लगवा लगवाग में आपके 20-30 Q Kyossenko के आसपास पूछे ही जाते हैं अगर राजस्तान जियोगराफी और इंडियन जियोगराफी इसे बहुत ज़्यादा अच्छा है तो चलिए सुरू करते हैं class को सबसे पहले हम पहला question आपके सामने लेके आए हैं वो है ये आप इसका answer जरू देजिए और मैं भी इसका answer साथ साथ आपको देता ही चलूँगा चलिए तो यहाँ पर हम देख लेते हैं question number 1 है ये और आप सभी लोगों के सामने है वैसे question number 40 है क्योंकि हमारे इससे पहले भी segment हो चुके हैं तो इससे पहले के जितने भी प्रश्ण होंगे मैं आपको नहीं करा दूँगा चलिए तो मिकिर हिल्स का विस्तार कौन से राच्च में है आपको इसका answer बताना है अरुणाचर प्रदेश, नागालेंड, मेगाले और असम चलिए बताएए मैं आपको देता हूँ 5 second का time 5 second में आपको इसका answer बताना है मिकर हिल्स का विस्तार कौन से राज्च में है अरुणाचर प्रदेश, नागालेंड, मेगाले और असम तो इसका right answer क्या होगा? इसका right answer होगा असम तो D is correct answer आप अपने answer का साथ साथ match भी करते जाएए चलिए इसको थोड़ा सा विस्तार से समझते हैं और यहाँ पर देखते हैं देखिए यह है North East की हमारी सारी hills आपने उत्तरपूर्व राज्यों के बारे में सुना होगा उत्तरपूर्व जो राज्य हैं वो साथ राज्य हैं अगर यहाँ पर देखोगे तो यह है अरुणाचर प्रिदेश इधर है नागालेन, इधर मरीपूर, मेजोरम इधर तिरपुरा है यह आपको दिखाए देरा जो असम है और यह है मेगाले इन सातों राज्यों को कहा जाता है सेवन सिष्टर यह सामरिक द्रश्टी से भारत के बहुत ही ज़्यादा महत्वण राज्य हैं और हम पूरा हमारे भारत की जो मुक्षभूमी है एक छोटे से गल्यारे से होकर यहाँ पर जूरी हुई है तो यहाँ पर कुछ पहाड़ी दे रखी है इधर मैंने नमबर भी बता रख्या और इधर लिख रखा है मैंने सारी पहाड़ियों के नाम इतनी बहतरी रूप से हमने इन पहाड़ियों को बनाया है अब देखिए, यहाँ पर six, seven, eight and nine and ten, यहाँ आप देख सकते हैं, मिकिर, रेगमा, यह है बरायल, इसके बाद भुवन, उर्वांचल, यह सभी जो पहाडियां हैं आपको यहाँ पर दिखाई देंगी, यह है आपका असम, तो असम में आपको यह पहाडियां दिखाई दे रही हैं, और आप इस तरह से देख सकते हैं, जैसे मैंने आपसे प्रश्न पूचा था, कि मिकिर हिल्स कहाँ पर है, तो six number को देखे, कहाँ पर है, यह है, और यह कहाँ पर है, असम में है, बागी हिल्स को भी आप अच्छे से पढ़ लेजे, जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसके बाद आपको देखे, दिखाई देगा 11 वारा 13, यानि गारो, खासी, जैहिंतियां, यहाँ पर कौन-कौनसी हैं, गारो, खासी, जैहिंतियां हैं, इसके बाद यहाँ पर नागा हि पुर्म है याद रखना 17 पर है हमारा मिजो हिल्स या इसको हम लुसाई हिल्स भी कहते हैं और 18 वे नमबर पर दे रखा है तरपुरा हिल्स याद रखो यही जो मिजो हिल्स है आगे जाके अराको नियामा में मिल जाता है इसके बाद चिन पहाड़ियां आती है अराको नियाम हैं ओके और वैसे ही आप राजस्थान के हो और राजस्थान के हो ते राजस्थान में महाराणा प्रताब का तो आप समने नाम सुनाई होगा तो आपने ये भी सुना होगा कि तुन्द कहां तक पाला जाए युद्ध कहां ठीक है कहते हैं कि एक तरह से भाला यानि जितनी तुम में capability है उतना दूर भाला जाना चाहिए इसका means है कि हमारे अंदर जितनी capability है पूरी तरह से अपने आप गो जोंग दो R.A.S. के exam के लिए और फिर देखो जो वहां से तुम्हारे अंदर यानि तुम्हारा एक नया ही अवतार होगा एक तुम अगर HDM बन जाओगे तो पूरी दुनिया में तुम्हारा नाम होगा पूरे तुम्हारे छेत्र में नाम होगा और generally जो लोग तुम्हें एक अजीव द्रश्टी से देखते थे उनकी निगावी उनकी नजर भी आपके प्रती अपने आप ही बदल जाएगी चलिए 41 question देखते हैं यह है दंड का रने के पठार का पिस्तार किस राज्यो में नहीं है यहाँ पर प्रेशन देख रहे ना यहाँ पर पूछाए कि नहीं है यह ज़रूर याद रखना तो कहां पर नहीं है आंद्रपदे 36 गर उडिसा तो इसका right answer देखिए मुझे आप answer पताईए और मैं आपका answer दोंगा 5 second का time दोंगा बस मैं और आप अपने answer को चेक जरू कर लीजिए आंद्रपदे 36 गर उडिसा और जारकन तो इसका right answer जारकन भी इस right answer तो दंड का रने का जो पठार है वो आंद्रपदे 36 गर उडिसा तीन राज्यों में इसका विस्तार है चलिए और भी कुछ पठार हैं हमारे पास अगर उन पठारों को आप देखना चाहें ये है आपका पठार जिसका नाम है छोटा नागपुर का पठार जनली आप याद रखें जो पठार है वो क्या होते हैं वो होते हैं भूनी का ऐसा हिस्सा जो आसपास की जमीन से उचा है और उपर से सपाठ है समतल है उसी को हम कहते हैं पठार पठार को हम तेवल लेंड भी कहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा नागपुर का पठार है इसका सरवादिक जो विस्तार है वो कहां पर है वो है हमारे जारखंड में जरूरी यात रखना जारखंड चलिए, यहां पर आपको मेगाले का पठार या सिलोंग का पठार दिखाई दे रहा है, इसको कार भी, एबलोंग का पठार भी बहते हैं, मेगाले का पठार। यही पर गारोख खासी जैन्तिया हैं यहाँ पर आँ मालवा का पठार देख सकते हो इसका भी विश्ता राजस्थान में मद्ध्देश में है इदर आपको बुंदेलकंड का पठार दिखाई दे रहा है यह उत्तरप्रदेश और मद्ध्देश में है यहाँ पर आपको बगेल कंड का पठार देखाई दे रहा है यहाँ इसका विस्तार हमारे मद्ध प्रदेश में है इदर डेकंड प्लेटी हुए जो गुजिरात में है और महाराष्ट में इसका ज्यादा विस्तार है यहाँ पर कंणाड का पठार है तो यहाँ पर तिलंगान का पठार और यह रहा आपका दंड का रन्ने का पठार यह दंड का रन्ने का पठार है वो आंध्रप्रदेश में 36 गड़ में उरिसा में इसका विस्तार है तो चलिए अगरा आपको प्रेशन देखते हैं तो यहां पर आप दियार रखे हैं कि कॉवकर तड गोवाऑ और महाराष्ट के सपते हैं तो यह बिल्कुות सही है यो और प्रेशा में उड़्व मंडल तड उडिसा में नहीं है क्योंका उडिसा में कौन सा दड हैॉतकल है और पोरो मंडल कहां पर है तमिल नाडू में तमिल नाडू के तड़को क्या कहते हैं पोरो मंडल एक बात और याद रखना पोरो मंडल तड़को अगर आप देखोगे तो यह अरब सागर से लगा हुआ है हिंद महा सागर से लगा हुआ है मननार की खाड़ी से लगा हुआ है पा पूरुमंडल के तटको तमिलनाडू में है। यहाँ पर हम तटको देख सकते हैं। यह है गुजरात का तट, जैसे हम काथियवार तटी मैदान कहते हैं। इधर आपका महाराश्ठ है और गुआ है, उसे कहते हैं कॉंकर तटी है। इसके बाद है, यहाँ पर केरल, इसको कहत पाक स्ट्रेट बोलते हैं यहां पर पाक खाड़ी है और यहां पर एक गल्फों मन्नार ठीक है और यह सब हिंद महासागर में हैं इधार अरवसागर है तो यहां से यहां से लेकर यहां तक यहां तक यहां से लेकर यहां तक तो कोरो मन्नार अरवसागर से भी लगता है मन्ना और इसी को हम नीचे से कहते हैं उत्तरी सरकार मेदान तो उत्तरी सरकार पूरे पच्छी वंगाल तक यारि उत्तरी सरकार में यह अंध्रपदेश है और यहां पर वेस्ट वेंगॉल है चलिए इसको भी याद रखेंगे नेक्ष्ट कुश्टन यह आप देख लेते हैं तीक ह आज हम आपको साथ साथ बहुत सार एफेक्ट करा देगे question तो 10 होंगे लेकर हम आपको बहुत सार एफेक्ट करा रहे है साथ साथ अब next question है question number 43 मुंबई आगरा मार्ग पच्छमी घाट के किस दर्रे से होकर निकलता है अगर आपको मुंबई सागरा जाना है तो कौन से घाट आपको देखने के लिए मिलेगा आप ये बताईए खालगाट मिलेगा भूरगाट मिलेगा पालगाट मिलेगा ये इनमेसे कोई नहीं मिलेगा आंसर दीजिए और फिर मैं जो आंसर दूँ इसे मिलान कीजिए और फिर अपने label को में high करता जाऊंगा और label को इसको में बहुत ही ज़्यादा high और भोधी ज़्यादा tight जाऊंगा तो चलिए आज हमने सुरुआत की है इसमें हम थोड़े से simple question करवा रहें लेकिन यह simple question नहीं है इनको इनी questionों को hard बनाया जा सकता है ऊके तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है तो पहले इन क्वेश्चन का आंसर देते जाएए धीर धीर हम इसका जो इसका लेवल है उसको बहुत ही अप कर देंगे तो मुंबई आगरा मार्ग पच्छमी घाट के किस दर्रे से होकर निकलता है तो इसका राय टांसर क्या है थाल घाट याद रखना कौन सा है थाल घाट है और थाल घाट क्या है एक दर्रा है दर्रा क्या होता है परवतों के बीच में जो दरारे होती है उनको हम दर्रा कहते है क्योंकि पूरे परवतों को पार करना तो संभव नहीं है इस कारण हम उन इस्थानों को देखते हैं जहांपर जो हमारा जो परवत है उसकी उचाई कम है और वहीं से हम निकल लेते हैं वहीं से हम अपने रोड बना लेते हैं महीं पर हमारा पूरा व्यापार होने लग जाता है तो यह है थालगाट और थालगाट से होकर मुम्मई आगरा मार्ग जाता है वियाद रखे हैं तो थालगाट है वो महाराष्ट में मुम्मई को नासिक से जोड़ता है यह वियाद रखना थालगाट है थालगाट इसके अला ऐसे करके आप देख लो ये तो है जम्मू कश्मी इस समय पर बहुत सारे दर्रे हैं में थोड़े-थोड़े नाम पढ़ दे रहा हूं यहांपर मिन्ता का पास है अगर आपको जाना है अफगानिस्तां तो मिन्ता का पास होके जाना पड़ेगा यहां पड़ेगा इसके बाद पारिफीक पास है इसके बाद अगिल पास है इसके बाद कारा कोरम पास है यहां पर देखेंग तो लनक ला है इसके कैपसांग ला है जारा ला है इमिस ला है इस तरह से आप याद रखो जम्मू कश्मीर के दर्रों को भी आप याद रख सकते हो पीर खंड के दर्रे हैं, इसके बाद अगर दर्रों को देखेंगे, तिस्क्यम आ गया जिक्यम में नाथूला दर्रा है जेलेपला दर्रा है और साती साती के नाकूला दर्रा भी है, ओके चलिए, आगे चलते हैं यहांपर अन्वाचर प्रदेश में, तो यहाँ पर देख पा रहे हूँ, आप बुमला दर रहा है, यहाँ पर तंग ठंगला दर रहा है, दिहांग दर रहा है, अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर दिहांग दर रहा है, यहाँ पर यांग याप दर रहा है, यहाँ पर डेपर प्रिदेश आजाएगा इन दौनों के बीच मैं हराबरी स्रेडी में हुप यहां पर के इसके बार यहां पर जो धर्र आपको दिखा है। ओपर किसी महाराष्ड और मद्द पृदेश की सीमा पर असिरगात के लाभी काफी महत्व पूर है आप यहां पर Google पर सर्च करके असर घाट के लिए को जरूर देखें, इसके बाद यहां पर आता थारगाट दर्रा, यहां थारगाट याद रखो पच्छमी घाट का दर्रा है, यह मुंबई को नासिक सी जोड़ देता है, इसके बाद यहां पर जो दर्रा दिखाई भोरगाट दर्रा, ओके भोरगाट के बाद आपको दर्रा यहां पर दिखाई देगा, यह है कुमबरली दर्रा, कुमबरली घाट, यह कुमबरली घाट है, यहां पर गोवा है, जो गोवा से जोड़ता है, ठीक है, इसके बाद है चोरला घाट, चोरला घाट यहां पर करना सो मेलित नहीं है आपको बताना है कौन सो मेलित नहीं है ये भारत के जितने भी geomorphic reason है उनका percentage दे रखा है कि परवती चेत्र पूरे भारत के कुलिभ चेत्रफल के कितना तत्यशत है तो परवती चेत्र 10.7 है पहारी 18.6 है पठारी चेत्र 27.7 है और मैदानी 48% तो बताइए कौन सा इसमें mismatch है तो आपको answer देना है जल दी और मेरे answer से आपको इसको match करना है तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं परवती छेत्र है 10.7 क्योंको भारत का जो छेत्र पर है आपको पता होगा कि तरह है भारत का 32,87,263 km2 32,87,263 km2 का 10.7% है परवती छेत्र बिल्को सही है पतार जो पहारियां है वो क्या है 18.6 है बिल्को सुमेलत है पतारी छेत्र 27.7 है बिल्को सुमेलत है मैदानी छेत्र 48% नहीं है गलत है लगवग 43% के आसपास है तो D is the right answer यही correct match नहीं है मैदानी छेत्र लगववग 43% के आसपास है ओके चलिए आगे चलते हैं अगला question देखते हैं question number 45 What is the transitive area between two different ecosystem दो भिल्ले परितंत्रों के बीच में संकरांती छेत्रों को क्या कहते है दो पारिष्टिती की तंत्र के बीच में क्या आता है Ecotone, Ecosphere, Ecotype and Ecate तो आपको इसको बताना है answer तो देहाँ याद रखें दो परितंत्र दो परितंत्र का मतलब क्या होता है जैसे हमारा जो लेंड है स्थल का परितंत्र और जल का परितंत्र जहां पर इदोनों आपस में मिल रहे हैं घास का परितंत्र है एक घास परतंत्र है और एक तालाव का परतंत्र है वो आपस में मिल रहे हैं ठीक है उन्हें परतंत्रों की ये बात कर रहा है जैसे मैदानी चेतर है और कहीं पर हमारा क्या है यहाँ पर है हमारा जैसे बहुत जादा बन है तो बन और मरस्तर जहाँ पर एक दूसरे से मिल रह चलिए यहां पर देख लेते हैं यहां पर यहां पर यहां से लेकर यहां तक यह लेंड इको सिस्टम दिखाई दे रहा है यहां से यहां तक क्या है यह लेंड इको सिस्टम है और यहां से आपको इक्वेटिक इको सिस्टम दिखाई दे रहा है ओके यहां पर इस्थर लेकिन ये वाला जो जमीन है यहां से लेकर यहां तक इसमें दोनों के गुण मौझूद हैं यहां पर लेंड एकोसिस्टम के भी गुण मौझूद हैं और यहां पर जली परतंत्र के भी गुण मौझूद हैं यह जानवरों के लिए यह जो हमारे जीव जन्तु हैं उनके लि इको इसी कौन क्या कहते है इको टोन कहते है अब इको टोन में क्या होता है याद रखना इको टोन में क्या होता है जैब बिवित्ता जादा होती है ये इको टोन का प्रभाव है इसको कहते हैं कोर इफेक्ट इसको कहते हैं कोर इफेक्ट वो भी आपको याद रखना है चलिए question देखते हैं आगे question number 46 आपके सामने है कौन सा इस्तांग तीन सागरों की मिलन इस्थल पर है तीन सागर जहां मिलते हैं अरब सागर, हिंद, नमासागर और हमारे बे ओफ बेंगॉल बताईए मुंबरी कोलकता कन्या कुमारी गुजराग तो इसका right answer क्या है कन्या कुमारी राइट answer है आपका कन्या कुमारी यह अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई भी था कन्या कुमारी कहां पर है हमारे भारत की मुक्य भूमी का दक्षृतम हिस्सा है दक्षृतम हमारा अगर कोई पूछे कि हमारे जो भारत का सबसे दच्षृतम विंदू कौन सा है देकर मुक्य भूमी का मैं मुक्य भूमी के बोल रहा हूँ मेन लेंड का तो कहा है कन्या कुमारी है याद रखना कन्या कुमारी पर ही 2.2 मीटर के आसपास देवेकारनंद जी की मुर्थी भी लगी हुई है वही भारत का सबसे दच्षृतम है साय मुक्य भूमी का देकर भारत का हो पूछले तो इंद्रा पॉइंट है इंद्रा पॉइंट को पिग मेलियन पॉइंट भी कहते हैं जो बड़े निकोबार में इस्तित है वहाँ पर आप जाकर देख भी सकते हैं ओके चलिए अगर इसी तरह से अगर नौर्थ की बात कर लें तो यहाँ पर कौन है इंद्रा कॉल है यह भी आपको याद रखना है इदर आप देखोगो पूरु में कोई क्या है तो पूरु में किवदु है अरुणाचर प्रदेश में है पक्षि में कौन है गोहर माता है जो गुजरात में है ओके चलिए आगे चलते हैं यापर question number 47 आपके सामने है बिष्ट कास सबसे चोटा देश कौन सा है बताइए नौरु है त Origalु है किरवाती है या मोनापो है आपको बताना है इसका answer complicat सबसे चोटा देश कौन सा है अब आपने सुना होगा सर हमें तो βेटिगन सिटी बता थी तो Vatican City अमने बता दिया, चलिए Vatican City तो है, लेकिन इसमें Option में नहीं है, तो आपको इनमेSU आंसर बता ना है, तो आपको यह पता होना चाहिए, ाना को है, तो इसका right answer है D, मोना को, मोना को है, Vatican City के बाद सबसे चोटा, सबसे चोटा तो Vatican City है, उसके बाद मोनाको का नमबर आता है उसके बाद नौरूत वालू किरवाती का नमबर आता है sequence भी है यहाँ पर ठीक है यह दूसरे नमबर पर आता है वैसे देखे हैं तीसरे पर चौर्थे पर और पाँचमे पर यह sequence और सबसे पहले पर कौन आता है वेटिकन सिटी याद रखो, IES की location में आपको दिखा दूँ, यह है कहाँ पर, यह है आपका मोनाको, यह फ्रांस है, दच्छर फ्रांस में एक छोटा सा, यहाँ पर एक इस्थान है ओके, यही पर है मोनाको आप इसकी इस्तिती देख सकते हैं, अपने मेप भी देख सकते हो मोनाको को ओके, यहाँ पर छोटा सा point आपको दिखाई दे रहा है, यह वाला point यह नीला सा point दिखाई दे रहा है, यह है मोनाको, फ्रांस में, फ्रांस के दक्षर में आपको याद लखना, इस तरह से यहाँ पर जो आपको दिखाई देरा यह है Vatican City यह मैंने आपको Vatican City जो सबसे छोटा है, पहले नंबर पर आता है यह Monaco है, दूसरा है दूसरे नंबर पर आता है, यह Italy में जो Rome, Italy की जो राजदानी है वहीं पर यह छोटी सी जगा है, जो यहाँ पर इसाई पादरी रहा करते हैं, प्रीष्ट रहा करते हैं, और वहाँ पर सभी धार में कानून लागू होते हैं, ओके? चलिए, आगे चलते हैं याद रखना इसको, और दौनों ही यह जो देश हैं, दौनों ही European country हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं और चलिए, आगे चलते हैं question number 48 आपके सामने निम्न में से कौन? Gondwana Land का हिस्सा नहीं है आपको बताना है कि Gondwana Land का हिस्सा नहीं है Antarctica, दक्षर अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और Medagascar, क्या होगा इसका right answer? Which of the following was not a part of Gondwana Land Antarctica, South America, North America तो इसका right answer है उत्तरी अमेरिका उत्तरी अमेरिका, Gondwana Land का हिस्सा नहीं है यह याद रखना, यह किसका हिस्सा है? Angara Land या जिसको हम Lorenzia भी बोलते हैं, उसका हिस्सा है तो चलिए देख लेते हैं, कि आज से लगवग लगवग 25 करोड साल पहले यह सारे महादीब जो आज साथ हैं यह सभी महादीब एक दूसरे से मिले हुए थे एक दूसरे से जुड़े हुए थे इन्ही को हमने कहा पैंजिया इसके बाद इस पैंजिया का big turn program हुआ तो यहाँ पर टैतिस सागर बने गया और टैतिस सागर बनने के बाद यह पैंजिया दो भागों में बट गया, उपर वाले भाग को कहा लॉरेंसिया या अंगार लेंड और नीचे वाले भाग को कहा हमने Gondwana Land तो यह है Gondwana Land अब यहाँ पे देखे Gondwana Land से कौन कौन बने है यहाँ पर आपको दिखाए दिरहा South America है यहाँ पर Africa है, यहाँ पर Madagascar यहाँ पर India है, यह Antarctica है और यहाँ पर है आपका Australia तो यह सभी Gondwana Land के हिस्से हैं यहाँ पर Asia पूरा यूरोप है और इसके बाद आप पर नौर्थ अमेर का ये लॉरेंसिया और अंगारा लेंड के हिस्से हैं चलिए, कॉंटिनेंटर डिफ्ट थियोरी जो बैगनर ने दी थी उच पर ये आधारित है और आगे जाके इसके बहुत सारे सबूत हमारे जो नई-ने रिसर्चर हैं उन्होंने भी निकाले हैं कि हाँ ये बुर्कुर सब्ते बात है प्वेश्चन नमर 49 आपके सामने भारत और पाकिस्तान की सीमा किस प्रकार की सीमा का उधारण है आपको ये नहीं बताना भारत और पाकिस्तान की सीमा का नाम क्या है वो तो आपको पता होगा रेड किलिख पे भारत और अफगानिस्तान की सीमा का नाम क्या है डूरंड रेखा है भारत और चैना की सीमा का नाम क्या है मैंक मोहन रेखा है तो भारत और पागिस्तान की जो सीमा है वो किस प्रकार की सीमा का उधारण है परिवर्ती सीमा है अध्यारोपी सीमा है कूरवर्ती सीमा है या प्राकरतिक सीमा है तो इसका राइट आंसर आप जहां पता ये यहाँ परिवर्ती सीमा है सुपर-imposed boundary है, antecedent boundary है and natural boundary है अब आपको natural boundary आपको पता होगा क्या होती है कि जब दो देशों के बीच में अगर कोई जील हो, अगर कोई नदी हो या कोई परवत्स्रेनी हो उसके बज़े से गर दो देशों की सीमाई बन रही है तो उनको प्राक्रती सीमा कहते है पूरवरती सीमा का मतनव होता है याद रगना पूरवरती सीमा ऐसी सीमा होती है कि जहां पर पहले से ही याद रगना इसको क्या है पूरवरती सीमा ऐसी सीमा होती है जहां पर पहले से ही इसके तत्तों काuitenатив कानासर विकास महांसकर है उनके विकास वने के बाद articulated से पहले ही वहां पर सीवालत निदार करिया है अध्यारोपे सीमा क्या होती है व एक ऐसी सीमा रेका होती है जो बिदेशी सक्तियों के द्वारा जब जस्ती बना दी गई हो ठीक है यह बात जियाद रखना है बिदेशी सक्तियों के द्वारा जो बनाए गई हो तो भारत और पाकिस्तान के सीमा बिदेशी सक्तियों के द्वारा बनाए गई है इसे super imposed ये अध्या रोपे सीमा कहते है B is a right answer तो आपको ये याद रखना है यहाँ पर आप देख सकते हो यह है radical if रेखा यहाँ पर आप देख सकते हैं radical if रेखा है ऊपर यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रही चाइना चाइना की इस boundary को मेंग मोहन नहीं कहते हैं केवल इस boundary को ही मेंग मोहन कहते हैं यहाँ पर यह जो जो बारत और चीन की सबसे पूर्वी जो सीमा है उसी को मेंग मोहन के नाम से जानते हैं वो आपको याद रखना है चलिए question number 50 है आप लोगों के सामने question number 50 देखिए which of the following is the world largest desert दुनिया का सबसे बड़ा मरुष्थर कौन सा है great australian desert, arabian desert, govi desert and sahara desert इसका बताने आपको answer के फिर सुका सबसे बड़ा रेकिस्तान कौन सा है आश्चिरिया का महान रेकिस्तान अरब का मरुष्थर, govi या sahara, तो इसका right answer है D, sahara मरुष्थर, आईए यहाँ पर भी आपको मैं कुछ और भी effect सासा दे देता हूँ यहाँ पर देखिए, top 10 largest desert in a world in world, world में देखने हैं, तो सबसे बड़ा है आपका Antarctica desert, यहाँ पर यहाँ पर कुछ नहीं होता, Antarctica desert सबसे बड़ा है, और दूसरे नमर पर आपका आता है, आर्कटिक desert यह पूरा आर्कटिक desert है, यह भी सबसे बड़ा है, यहाँ पर भी, कोई भी आपको vegetation आपको दिखाई नहीं देंगे, इसके बाद आता है आपका सहारा, यह यहाँ पर है सहारा ठीक है, उतरी अफरीका में है इसके बाद आता है Arabian desert, जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है यह पूरा Arabian, हमने इस पूरा include कर लिया है, उसके बाद आता है आपका Govi desert, यहाँ पर Govi desert है जो कहाँ पर है, चैना और यह जो हमारा मंगोलिया है उसकी सीमा पर बना हुआ है यहाँ पर Great Victoria है, यहाँ पर और भी है Great Victoria है, Simpson है ठीक है, यहाँ पर Simpson है, Victoria है Great Sandy है, ऐसे बहुत सारे desert है लेकर यह Victoria है काला हारी जो है, वो बोथ सवाना में है याद रखना, पेंटागोनिया कहाँ पर है वो अर्जेंटीना में है, अर्जेंटीना चिली की सीमा पर है Great Vision, मोजावे और Great Vision यह कहाँ पर है, यह North America में है और यह Arctic Desert है, यहाँ से लेकर यहाँ तो पूरा Arctic Desert है इस तरह से आप याद रखता होगे यहाँ भी बहुत सारे desert है यहाँ पर हमारा desert भी है यह यहाँ तरह से नारों पर यहाँ पर पक्षिमी किनारों पर नहीं है यह सब पक्षिमी किनारों पर याद रहाँ इसका कारण है क्योंगे यहाँ और ठंडी जलधाराएं बहती है और ठंडी जल्दारा जहाँ पर जाएंगी वहाँ पर एवापोरेशन नहीं होगा, वास्पी करन नहीं होगा, वास्पी करन नहीं होगा, तो बादलों का निर्मार नहीं होगा, ठीके कंडेंसेशन नहीं होगा और वहाँ पर बारिस भी नहीं होगी, ओके, चलिए आखरी इतना ही हम आज question कराएंगे आपको 51 निम्न मेंसे कौन सुमेरित नहीं है आपको बताना है कौन सुमेरित नहीं है एलबुरुस, रूस में, किलमिन जारो, नाइजीरिया, मांट गुक, नुजीलेंड और मांट में किले सहीं तुराज अमेरिका तो चलिए ये आपको आंसर बताना है, ये 2018 में पेपर आया था, R.A.S. का, क्योंकि वहापर सुमेरित करने के लिए आया था, एक, दो, ती, चार मैंने इस तरह से बना दिया है, लेकर question यही था ठीक है, Àilvris, तो आपको पता होगा, Àilvris कहां पर है, R.A.S. में है, ये बिल्कु सही है, किलिमिन जारो, नाइजीरिया में है, तनुजानिया में है, याद रखना, तनुजानिया, और ये किलिमिन जारो, क्या है, एक जुआला मुक्ई है, जुआला मुक्ई से एक चोटी कर लीजिए और अगर इसी प्रकार के आप वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को भी दबा दीजिए और हमें बताइए कि आप कौन से टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं जोगराफी में और कितने क्वेशन कितने डीपली क्वेशन करना चाहते हैं और लेकर हम आपको जो क्वेशन कराएंगे वो काफी डेकर में भी होंगे आज ये पहले पहला आज हमारा ये पहला लेक्च्चर था इसके बाद जैसे-जैसे lecture हमाँ आगे बढ़ाएंगे उसी तरह से उतने ही उनका level जो होगा high से लेकर high होता चलेगा चलिए बबाए, take care पश्कार